नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हैं एक इंडस्ट्रियल एरिया में जहां पर factory के छत के ऊपर सोलर पैनल लगा हुआ है। तो सबसे पहले हम बता दें, इस वीडियो बनाने का खास पर्पस ये है क्योंकि अब factory business के लिए solar का सीज़न चालू हो गया है। तो बहुत सारे business ओनर ढूंढ रहे हैं कि कोई ऐसे solar company हो जो मेरे factory के छत के ऊपर या मेरे business के छत के ऊपर सोलर पैनल लगा के हमें बिजली बना कम करने का उपाय बता दे। तो यहाँ पर एक रियल फैक्ट इंडस्ट्रियल एरिया में हम लेके आए हैं जहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे आसपास सिर्फ factory ही factory है और वहाँ पर आपको solar का हम एक लाइव एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, जिससे आप वीडियो देख के आप अपने factory का एनालिसिस आप खुद कर सकते हैं और एक solar लगवाने का स्टेप उठा सकते हैं। तो सबसे पहले एक factory में एक इंजीनियर जाते हैं तो क्या करते हैं, तो जैसे कि solar जो लगता है वो उसके लिए एक छत की ज़रूरत होती है। तो ज़्यादातर आप factory का छत देखेंगे तो इस टाइप के टीन शेड या सीमेंटेड रूफ होगा, जैसे कि मेरे पीछे वहाँ पर है सीमेंटेड रूफ वाला छत है। तो यहाँ वहाँ पर आपको ये देखना है कि ये दोनों छत कितना पुराना है। यदि पुराना है तो सबसे पहले आप सबसे पहले इसका टीन शेड या सीमेंटेड रूफ चेंज करवाएं। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो टीन शेड लगा हुआ है ये नया लगा हुआ है, तो यहाँ पर ही आपको सोलर पैनल लगवाना सबसे फ़ायदेमंद होगा। अब आपके दिमाग में होगा कि एक टीन शेड पर सोलर पैनल लगता कैसे है, तो इसके लिए हम आपको उस वाले एरिया में लेके चलेंगे जहां पर सोलर पैनल इस टीन शेड पर लगाया हुआ है। दोस्तों, जब factory के छत पर सोलर पैनल लगाने की बात करते हैं तो एक डर होता है कि कहीं टीन शेड टूट के नीचे ना गिर जाए, तो ये डर एक business ओनर का होता है। तो यहाँ पर हम आपको बता दें, जो टीन शेड लगाने की जो प्रोसेस होती है, क्योंकि मेरे सामने ही लगा है, तो यहाँ पर क्या होता है कि नीचे लोहे की रेलिंग मजबूत मजबूत दिया हुआ रहता है। आप देख रहे हैं कि इस तरीके से सेल्फ स्क्रू लगा के ये सारे टीन शेड को पहले टाइट किया हुआ रहता है और इसमें एक सेल्फ स्क्रू में प्लास्टिक कवर रहता है, रबर का कवर होता है जो वाटर को लीकेज को रोकता है। तो इसको लगा के सारे टीन शेड को लोहे के एंगल पर टाइट किया हुआ रहता है। उसके ऊपर हम हैं तो इसकी इस टीन शेड की मजबूती काफ़ी अच्छी रहती है कि आप जिस तरीके के टीन शेड ले उस मतलब उसके हिसाब से टीन शेड की मजबूती होती है। तो ज़्यादातर जो factory के रूफ होते हैं अच्छे टीन शेड का बना हुआ रहता है। अब उसके ऊपर सोलर पैनल आता है, तो सोलर पैनल में सबसे पहले ये देखा जाता है कि इसका वेट, क्योंकि एक सोलर पैनल का जो वेट है वह करीबन आप 32 केजी का होता है, 32 से साढ़े बत्तीस केजी का। तो ये loom solar का topcon solar panel है। तो इस तरीके से सभी सोलर पैनल लगाए हुए हैं। तो एक सोलर पैनल का जो वेट है वह बत्तीस के जी और इसकी लंबाई चौड़ाई जो है ये चार फीट बाई सात फीट एक सोलर पैनल की लंबाई और चौड़ाई है। तो इसके हिसाब से आपको एरिया प्लान करना है कि आपके factory के छत पर कितना एरिया अवेलेबल है। यहाँ पर देखने वाली बात ये होती है कि ज़्यादातर factory के छत पर एरिया तो अवेलेबल होते हैं, बट वहाँ पर किसी टाइप की शैडो ना आए, क्योंकि आसपास कई पेड़ पौधे होते हैं। तो उस बात के लिए ध्यान देने के लिए एक solar डिजाइनर टूल आता है जो आपको फ्री और पेड दोनों मिलते हैं। तो उस डिजाइनर टूल से आप लैटिट्यूड एंगल उस जगह का डालेंगे तो पूरा एरिया गूगल मैप के पर आ जाएगा और जैसे ही मार्क करेंगे तो आपको एरिया पता चल जाएगा कि उस एरिया के आसपास कि किस टाइप का एरिया है जहां पर हम सोलर पैनल लगा सकते हैं। तो आपको डिजाइनर टूल का हेल्प लेके solar विजुअलाइजेशन करना है कि solar लगने के बाद दिखेगा कैसा। तो उसके हिसाब से यहाँ पर देखिए कि पूरे factory के छत पर सोलर पैनल लगा हुआ है। तो ये तो हो गया इंस्टॉलेशन का। इंस्टॉलेशन सोलर पैनल इस तरीके से करीबन 80 किलोवाट यहाँ पर सोलर पैनल लगा हुआ है, जो कुछ ऑन ग्रिड है और कुछ हाइब्रिड के लिए यहाँ पर लगे हुए हैं। और इस factory का जो bijli bill है वो करीबन दो हज़ार तीन हज़ार रुपया का आता है। तो इससे मतलब यहाँ पर जनरेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये एक सोलर पैनल यहाँ पर ऐसे लगा हुआ है। दोस्तों, इंडस्ट्रियल एरिया में जो solar लगाते समय एक चीज़ हम हर वीडियो में बात करते हैं क्लीनिंग सिस्टम का। तो क्लीनिंग सिस्टम की आप solar जब लगा रहे हैं तो आपके क्लीनिंग सिस्टम आपके प्लांट में होना ज़रूरी है। ऐसे हर प्लांट में होता है, लेकिन आप स्टार्टिंग से लगवा सकते हैं। तो यहाँ पर क्लीनिंग सिस्टम में आप देखिए कि स्प्रिंकलर का इस्तेमाल करके एक सोलर पर एक स्प्रिंकलर और यहाँ पर एक जो पानी का पाइप आता है वही पाइप का इस्तेमाल करके यहाँ पर जितने सोलर पैनल है उतने स्प्रिंकलर लगे हुए हैं। और इसके लिए जो पानी जो नीचे से ऊपर चढ़ाने के लिए एक एक एचपी का मोटर पीछे लगा हुआ जो घरेलू मोटर होता है, तो उसका इस्तेमाल करके ये क्लीनिंग सिस्टम, क्लीनिंग का सोलर पैनल की सफाई के लिए बहुत सारे लोग इक्विपमेंट सर्च करते रहते हैं और ज़्यादातर ऑनलाइन में कि ऐसा कौन सा सिस्टम ले जिससे आप क्लीनिंग हो। तो देखिए कि यहाँ पर इस तरीके से आप अपने solar पावर प्लांट का क्लीनिंग सिस्टम बैठा सकते हैं। अब यहाँ पर ऑप्शन भी दिया हुआ है, जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर बंद चालू करने का है कि कोई भी मैन पावर जिस solar पैनल की सफाई कर रहे हैं उस वहाँ पर ओपन करके वो साफ़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने चाहे तीन किलो वाट हो, चाहे पाँच किलो वाट हो या दस किलो वाट हो या पचास या सौ जो भी हो, तो उस तरीके से आप एक क्लीनिंग सिस्टम का इस्तेमाल कर सकते हैं। बेनिफिट्स आपको पता है कि ये क्लीनिंग सिस्टम की जो सफाई करने का जो टाइमिंग होता है वो डिपेंड करता है आपके एरिया के क्लाइमेट के ऊपर कि आपके एरिया में कितना धूल उड़ता है। तो जैसा कि ये फरीदाबाद है तो फरीदाबाद में इंडस्ट्रियल एरिया में आपको पता है कि धूल ये सब उड़ते रहता है, तो यहाँ पर एक रेगुलर क्लीनिंग के लिए क्लीनिंग सिस्टम लगाया हुआ है। सोलर पैनल की वायरिंग के लिए जब सोलर पैनल इंस्टॉल हो जाता है तो ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम में जनरली सोलर पैनल का इन्वर्टर के अकॉर्डिंग स्ट्रिंग बनाते हैं। जो भी इन्वर्टर जितने किलोवाट का आप लगा रहे हैं उसके अनुसार स्ट्रिंग बनाया जाता है। तो उसके लिए डीसी वायर का इस्तेमाल किया जाता है। डीसी वायर ज़्यादातर जो ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम में डीसी वायर का इस्तेमाल किया जाता है वह फोर स्क्वायर एम एम का डीसी वायर इस्तेमाल किया जाता है। पिछले वीडियो में हम बताए हैं इस डीसी वायर की पूरी स्पेसिफिकेशन कि किस बेसिस पर आप डीसी वायर का सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम में फोर स्क्वायर एम एम और जो अर्थिंग होता है वहाँ पर टेन स्क्वायर एम एम और sixteen square M M DC wire का इस्तेमाल करते हैं। और उस तरीके से बहुत सारे सोलर पैनल को इन्वर्टर के स्ट्रिंग के अकॉर्डिंग वहाँ पर सारे सोलर पैनल को ये सीरीज कनेक्शन किया हुआ है। तो और इसके साथ एम सी फोर कनेक्टर लगता है जो आपके प्लांट के कैपेसिटी पर डिपेंड करता है। तो ये मेजर कंपोनेंट होते हैं और इस सारे वायरिंग इन्वर्टर के पास नीचे चला गया है, वहाँ पर सारे ग्रिड से कनेक्ट किया हुआ है। तो ऊपर के एरिया में इतना ही रहता है कि आपका solar panel, structure, wire, cleaning system और इस तरीके से सारे सोलर पैनल का इंस्टॉलेशन किया हुआ है। दोस्तों ये तो रहा साइट का एक ओवरव्यू। अब इसमें आपको कुछ थ्योरेटिकल भी जानना जरूरी है, जैसे कि सोलर सिस्टम जो प्लांट हम लगाएंगे उसको लगाने की कॉस्ट कितना पड़ेगा और कितने सालों में इसका रिटर्न मिलेगा। जैसा कि आपको पता है कि सोलर सिस्टम का जो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है वह डिपेंड करता है उस एरिया का electricity रेट के ऊपर। जैसा कि आपको पता है कि कमर्शियल और इंडस्ट्रियल एरिया का electricity रेट ऑलमोस्ट रेसिडेंशियल से ज़्यादा होता है। तो इसका जो आरओआई है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट है, जो पैसा आप लगाएंगे वो करीबन ढाई से तीन साल में या मैक्सिमम साढ़े तीन साल में आपको मिल जाती है। यदि इसके ऊपर जाता है तो आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा कि आपका electricity रेट कितना आ रहा है। अब है कि solar लगाने का जो कॉस्ट डिपेंड करता है कि आपका प्लांट जितना ज़्यादा बड़ा होगा उतना ही प्लांट का कॉस्ट कमता चला जाएगा। मान लीजिए आपके factory के ऊपर 100 किलोवाट का सोलर पावर प्लांट लगता है तो वहाँ पर आपको करीबन 33 लाख से लेके पैंतीस लाख के बीच में आपको सोलर पावर प्लांट का कॉस्ट पड़ता है। वह डिपेंड करता है आपके साइट सर्वे एनालिसिस के ऊपर कि आप किस टाइप का प्रोडक्ट लगा रहे हैं, स्ट्रक्चर लगा रहे हैं, वायरिंग कैसा है, वहाँ पर वहाँ पर net metering की प्रोसीजर कैसा है। तो इस सारे पैरामीटर पर डिपेंड करता है प्राइसिंग। तो इसके लिए हमारे इंजीनियर को आप अपने एरिया में बुलाएं, अपने factory में बुलाएं, अपने business इंस्टॉलेशन एरिया में बुलाएं, वहाँ पर आपके हमारे इंजीनियर जाके प्रॉपर इस सारे एनालिसिस करके आपको एक कोटेशन बना के देंगे। अब हम जानते हैं कि क्या इस सारे इन्वेस्टमेंट एक बार में करना पड़ेगा, तो जी नहीं, आपको loom solar के द्वारा solar लगाने पर आपको loan की सुविधा प्रदान किया जाता है कि आपको जितना महीने का बिजली का बिल पे कर रहे हैं उतना ही आपको ईएमआई देना है। रही बात इसकी डॉक्यूमेंट की, तो डॉक्यूमेंट जैसा कि आपको पता है कि कोई भी loan लेने के लिए इनकम प्रूफ और केवाईसी डिटेल और business है तो business डिटेल आपको तीनों का, का डॉक्यूमेंट देना है। तो इस सारे डॉक्यूमेंट जमा करने के बाद आपको छः से सात दिन में पता चल जाएगा कि आपको loan मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो कितना मिलेगा। तो ये आपको loan की जो अदर प्रोसीजर है उसी तरीके से solar loan का भी प्रोसीजर है। इस वीडियो में एक factory के ऊपर solar लगाने के फ़ायदे और solar factory के ऊपर लगाने समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए सारी जानकारी दिए हैं। वीडियो यदि अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे। यदि आप और कुछ factory और business के लिए कुछ और एप्लीकेशन देखना चाहते हैं, कंपोनेंट के बारे में जानना चाहते हैं या आपकी कोई भी ऐसा प्रोसेस के बारे में जानना चाहते हैं तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में बताएं। हम नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे कि हम कवर करें। वीडियो अच्छा हो तो वीडियो को लाइक कर दे और वीडियो को उन सभी business ओनर के साथ ज़रूर शेयर करें जिस जिनका factory का छत आज भी खाली पड़ा हुआ है। factory के छत पर solar लगाने पर सरकार उनको 40 परसेंट तक की Tax Benefits देती है। बिजली बिल की बचत तो होती तो होती है, साथ के साथ पर्यावरण को भी हेल्प करते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.